हेलो एवरीवन वेल्कम टू माई चैनल रिजैम कुजीन आप सभी का स्वागा थे मेरे चैनल पर मेरी आज की डिज बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आने वाली है आज हम पोटेटो चीज बॉल्स बनाएंगे इसके लिए हम लेंगे दो बले हुए आलू बड़े साभी के तो मेडियम साइज के प्याज हरी मेर्श रे धनिया दो क्यूप चीज या मॉझल के लिए सकते ही हैं एक कटोरी मैदा हाफ कटोरी कॉइम तुर एक कटोरी कॉंट्रोर एक कटोरी बेटड ने सीफ सबहसे पेहले हम धनिया मेर्ची और प्याज coconut को बाź केर कि चीज को भी ऐसे स्क्वार शेप में टुकड़ों में काट लेंगे कि अपले हो वाले को मैश कर लेंगे हरे मेश प्यास कौन फ्रोर मिलाएंगे और इसे अच्छी तरह मैश करेंगे पर इसमें टी एक टीजपून ओरिगेनो एक टीजपून चिली फ्लैक्स एक टीजपून चाट मसाला आधा टीजपून गरम मसाला और लास्ट में जाएगा इसमें नमक स्वादनुसार अब इन सबी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे अब इसके छोटी छोटी बॉल बना कर इसमें इस तरीके से जगह बनाएंगे ताकि हम इसमें चीज़ को रख सके और चीज़ को रखके इस तरीके से अच्छे से कवर कर लेंगे बाकी सबी बॉल को हम ऐसे ही बना लेंगे हमने मैदे का घोल बना लिया है सबसे पहले मैदे से कोटिंग करके इसे ब्रेट क्रम में अच्छी तरह से कवर करेंगे और इसे आदे घंटे के लिए फ्रेज में रख देंगे सेट होने के लिए अब ये हमारे बॉल सेट हो गया है और ये रेडी है फ्राइ होने के लिए हमें इसे मेडियम टू हाई फ्रेम पर ब्राउन होने तक अच्छी तरह के से फ्राइ कर लेना है और अब ये हमारे चीजल से बॉल रेडी है इसे आप इंजॉय कर सकते हैं अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू